Hello guys, welcome back to my channel drama series part one तक की स्टोरी आपको पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ, जिसका लिंक आपको मेरे वीडियो सेक्शन में मिल जाएगा। पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि
आगे ये मान राबिन को पूरी बात बताता है और कहता है, तुम्हें मुझ पर भरोसा है ना? मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ और मैं तुम्हें कभी भी धोखा नहीं दूँगा। तो रावी कहती है, मैं तुमसे प्यार करती हूँ, तुम पर भरोसा करती हूँ, इसलिए मैं तुम्हें कुछ भी नहीं कह रही, लेकिन मुझे उस प्रिंग पर भरोसा नहीं है। और रही तुम्हारे और प्रिंग के मामले वाली बात, तो वो तुम मुझ पर छोड़ दो, मैं इस बारे में प्रिंग से डील कर लूँगी। आगे रावी प्रिंग के पास जाती और कहती है, मुझे तुम्हारी करतूतों के बारे में सब पता है, मुझे पता है तुमने जानबूझकर ये मान को अपने साथ मॉल लेकर गई ताकि तुम उसे मुझसे छीन सको। ये मान ने तुम्हारा ड्रेस खराब किया था ना, तो जाओ तुम मेरे वार्डरूम से कोई भी ड्रेस चूज कर लो, मैं तुम्हें खुशी खुशी दे दूंगी। और याद रखना, मैं बस तुम्हें अपने कपड़े को चूज करने की परमिशन दे रही हूँ, अपनी लाइफ में दखल देने की नहीं। तो प्रिंग कहती है, वो तो वक्त बताएगा कि तुम्हारे पास क्या रहता है और क्या नहीं। आगे प्रिंग रावी के रूम में जाती है तो उसे समझ नहीं आता कि वो कौन सा कपड़ा चूज़ करे कि तभी वहाँ पर पाकचा आ जाती है और वो रावी को परेशान करने के लिए रावी के कमरे के सारे कपड़े को इधर उधर फेंक देती है और उसका पूरा रूम फैला देती है। आगे जब रावी अपने रूम में जाती है और अपने रूम की ऐसी हालत देखती है, वो तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है। तो वो लोग उसकी इंसल्ट करने का एक मौका भी नहीं छोड़ते। तो रावी भी पीछे नहीं हटती और अपनी नौकरानी को कहती है, यहाँ पर जितने भी कपड़े पड़े हुए हैं उन सबको बाहर फेंक दो, क्योंकि ये सारे कपड़े गंदे हो गए हैं और मैं नहीं चाहती कि किसी की भी गंदगी मेरे रूम में रहे। इन लोगों के जाने के बाद मेरे कमरे को बहुत ही अच्छे से साफ करना, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि इस कमरे में जरा सी भी गंदगी रहे। तो प्रिंक को इस बात पर गुस्सा आ जाता है और वो रावी पर हाथ उठाने ही वाली होती है कि तभी उसकी माँ उसे रोक लेती है और उसे वहाँ से लेकर चली जाती है और कहती है, शांत हो जाओ बेटा। तो प्रिंक कहती है, मॉम मैं अपने आप को कंट्रोल नहीं कर सकती, मैं इस रावी की बच्ची को और नहीं झेल सकती, मैं इससे इसका सब कुछ छीन लूंगी मॉम। तो पक्चा कहती है, बेटा थोड़ी देर और बर्दाश्त कर लो, रावी का जो भी है वो सब तुम्हारा होगा, बस तुम अपनी मॉम पर भरोसा रखो।
इधर थाना के पापा थाना को कहते हैं, क्या तुम्हारे नज़र में कोई लड़की है जिसे तुम पसंद करते हो? तो थाना कहता है नहीं। तो थाना के पापा कहते हैं, अगर तुम्हारी नज़र में कोई लड़की नहीं है पर मेरी नज़र में एक लड़की जो हमारे घर की बहू और तुम्हारी बीबी बनने के लायक है। तो थाना कहता है कौन? तो थाना के पापा कहते हैं रावी। तो थाना कहता है लेकिन लेकिन उसका बॉयफ्रेंड है पापा, हम दोनों के बीच ऐसा वैसा कुछ भी नहीं हो सकता। तो थाना के पापा कहते हैं, दुनिया में बहुत लोग एक दूसरे को डेट करते हैं, इसका मतलब ये नहीं कि उन दोनों का रिश्ता शादी पर आकर खत्म हो जाता है। इसी तरह उन दोनों का भी रिश्ता है, मुझे नहीं लगता कि उन दोनों की कभी भी शादी हो पाएगी, इसलिए तुम रावी को पटाने की कोशिश करो। तो थाना ये सुनकर बहुत ही खुश होता है।
इधर ये मान के पापा ये मान को कहते हैं, तुम दोनों बहुत साल से एक दूसरे को डेट कर रहे हो, इसलिए अब तुम दोनों को शादी कर लेनी चाहिए और शादी के बाद मैं अपना बिजनेस उन लोगों के साथ मर्ज कर लूँगा और अपने बिजनेस को एक नए मुकाम पर लेकर जाऊँगा और वो लोग इस बात से इनकार भी नहीं कर पाएंगे क्योंकि उन्होंने अपनी बेटी हमारे घर दी होगी। तो यमान कहता है, पापा आप टेंशन मत लीजिए, हम अपने बिजनेस को ऊंचाइयों तक पहुंचाएंगे। वेल, इन दोनों की बातों को सुनकर लग रहा है कि ये लोग इस शादी से अपना ही फ़ायदा निकालने की फिराक में हैं।
आगे ये मान रावी को प्रपोज कर देता है तो रावी भी उसके प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लेती है। आगे दोनों परिवार एक दूसरे से मिलते हैं और उन दोनों की शादी की बात करते हैं। तो प्रिंग जैसे ये सुनती है कि अब उन दोनों की शादी होने वाली है, उसका गुस्सा तो सातवें आसमान पर पहुंच जाता है और वो अपनी मॉम को कहती है, मॉम अब तो उन दोनों की शादी होने वाली है, अब मैं कैसे ये मान को अपना बनाऊंगी। तो पाकजा कहती है, मेरी प्यारी बेटी तुम परेशान मत हो, ये मान तुम्हारा ही होगा। क्या तुम भूल गई कि मैंने तुम्हारे अंकल को अपना कैसे बनाया था? उसी तरह तुम भी ये मान को अपना बनाओ ताकि ये मान तुम्हारा हो जाए और इन दोनों का रिश्ता टूट जाए। तो प्रिंग कहती है, लेकिन मॉम मैं कैसे ये मान को अपना बनाऊं? तो पाकजा कहती है, तुम परेशान मत हो, मेरे पास एक प्लान है, बस तुम्हें मेरे प्लान को फॉलो करना है, समझी? इधर रावी अपने दोस्त जैन से मिलने के लिए जाती है और उसे बताती है कि वो बहुत जल्द शादी करने वाली है। तो जैन कहती है, क्या तुम इस रिश्ते के लिए श्योर हो कि तुम दोनों शादी के बाद एक दूसरे के साथ खुश रहोगे? तो रावी कहती है, तुम्हारे कहने का क्या मतलब है, हम दोनों दो साल से एक दूसरे को डेट कर रहे हैं और हम दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं, तो फिर हम दोनों खुश कैसे नहीं रहेंगे? तो जैन कहती है, मैं तो बस ऐसे ही कह रही थी, शादी बहुत बड़ा फैसला है, इसलिए मैं चाहती हूँ कि तुम ये फैसला सोच समझ कर लो। कि तभी रावी फिर से थाना से टकरा जाती है। तो रावी को लगता है कि थाना उसे फॉलो कर रहा है, लेकिन थाना बाद में उसे बताता है कि वो हर रोज यहाँ पर आकर कॉफी लेता है और जैन भी उसे अच्छी तरह से जानती है। तो जैन भी रावी को बताती है कि वो थाना को अच्छी तरह से जानती है और जैन बातों ही बातों में थाना को ये भी बता देती है कि रावी की बहुत जल्द शादी होने वाली है। तो थाना जैसे ये सुनता है तो उसे बहुत ही बुरा लगता है। आगे थाना और जैन एक दूसरे से बात करते हैं तो बातों ही बातों में जैन थाना को ये बताती है कि मुझे ये मान बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तो थाना कहता है, लेकिन ऐसा क्यों, ये मान तो अच्छा लड़का है और रावी भी उससे बहुत प्यार करती है। तो जैन कहती है, इसमें कोई शक नहीं है कि वो दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं, लेकिन फिर भी ये मान को देखकर मुझे हमेशा डाउट होता है क्योंकि वो अपने आप को जैसा दिखाता है वैसा वो नहीं है। तो थाना को भी ये बात थोड़ी अजीब लगती है। आगे रावी अपनी मॉम से मिलती है और उसे अपने और यमान के रिश्ते के बारे में बताती है। तो रावी की मॉम कहती है, मैं बहुत ही खुश हूँ कि तुम ये मान के साथ शादी कर रही हो, ये मान बहुत ही अच्छा लड़का है, वो हमेशा तुम्हें खुश रखेगा। इधर पाकजा प्रिंग और ये मान की शादी करवाने की पूरी प्लानिंग बना लेती है और वो पूरे घर को खाली करवा देती है और रावी के पापा के साथ डिनर पर जाने का प्लान बनाती है। तो रावी के पापा कहते हैं, प्रिंग को भी अपने साथ लेकर चलो ना। तो पाकजा कहती है, प्रिंग की तबीयत खराब है, वो हमारे साथ नहीं चल सकती, उसे घर में ही रहने दो, हम दोनों चलते हैं। आगे वो दोनों डिनर करने के लिए चले जाते हैं और पाकजा इसी मौके का फायदा उठाकर ये मान को कॉल कर देती है और उसे कहती है, प्रिंग की हालत बहुत ही खराब है, मैं खुद घर चली जाती बेटा, लेकिन मैं और रावी के पापा किसी काम से बाहर आए हैं जिस वजह से हम घर जल्दी नहीं जा सकते और ऊपर से प्रिंग फोन भी नहीं उठा रही, मुझे प्रिंग की बहुत ही फिक्र हो रही है, प्लीज बेटा घर जाकर मेरी बेटी को देखो, वैसे भी हम दोनों तो रिश्तेदार बनने ही वाले हैं। तो ये मान पाकजा के कहने पर घर जाता है तो वो प्रिंग को ऐसी हालत में देखकर पूरी तरह हैरान होता है। तो वो उसे उठाकर बेड पर लेटाता है, उसकी केयर करता है और उसके बाद जाने लगता है। तो प्रिंग इसी मौके का फायदा उठाकर ये मान को अपने करीब कर लेती है और उसके साथ जबरदस्ती करने लगती है। तो ये मान अपने आप को छुड़ाकर वहां से जाने लगता है। तो प्रिंग कहती है, मुझे भी पता है तुम मुझे पसंद करते हो, तो फिर ये सब नानुकुरी क्यों कर रहे हो? अगर हम दोनों ने एक साथ कुछ कर भी लिया तो भी इस बारे में किसी को भी पता नहीं चलेगा, और वैसे भी घर में भी कोई नहीं है, तो हम लोग इस मौके का फ़ायदा उठा सकते हैं। तो ये मान जैसे ये सुनता है उसका भी मन डोल जाता है और वो प्रिंग के साथ रात गुजार लेता है। अगर आपको रोमांस देखना पसंद है तो आपको यहाँ पर भरपूर रोमांस देखने को मिलेगा। आगे पाकजा का प्लान पूरी तरह कामयाब हो जाता है और वो लोग डिनर करके घर आते हैं और उन दोनों को इस तरह ऐसी हालत में देखकर वो लोग तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाते हैं और पाकजा तो यहाँ पर नौटंकी ही करने लगती है। आगे यह मान की क्लास लगाई जाती है तो रावी के पापा कहते हैं मुझे तुमसे ऐसी उम्मीद नहीं थी, तुम मेरी बेटी से प्यार करते थे ना, तो फिर ये सब क्या है। और प्रिंग यहाँ पर ये मान पर ये इल्ज़ाम लगाने लगती है कि उसने उसके साथ ज़बरदस्ती की है। तो बेचारा ये मान भी कुछ भी नहीं कह पाता क्योंकि सारे सबूत उसके खिलाफ होते हैं। आगे जब ये मान के पापा को इस बारे में पता चलता है तो वो ये मान पर बहुत ही गुस्सा करते हैं और कहते हैं तुमने आखिरकार ये क्या बेवकूफ़ी कर दी, तुम्हें पता है इसके बाद हमारे साथ क्या हो सकता है, हमने बिजनेस मर्ज करने का जो भी प्लान बनाया था वो सब धरा का धरा रह जाएगा, इसलिए अब तुम्हारे पास एक ही रास्ता बचता है कि तुम प्रिंग से शादी कर लो और अपनी गलती की जिम्मेदारी लो, तभी तुम रावी के पापा के नज़र में उठ पाओगे। आगे ये मान को प्रिंग की जिम्मेदारी लेनी पड़ती है और दोनों परिवार की सहमति से ये मान और प्रिंग की शादी फिक्स हो जाती है। आगे जब रावी को इस बारे में पता चलता है तो बेचारे का तो दिल ही टूट जाता है। तो उसके पापा कहते हैं ये मान को भूल जाओ बेटा, वो तुम्हारे लायक नहीं है, जो अपने हवस पर अभी काबू नहीं कर सकता तो वो लाइफ टाइम तुम्हारा साथ क्या निभाएगा, इससे अच्छा है कि तुम अभी ही उसका साथ छोड़ दो, वो तुम्हारे प्यार के लायक नहीं है बेटा। तो रावी अपने पापा की बात मान लेती है और बेचारी खूब रोती है।
आगे दूसरी तरफ प्रिंग और पाकजा रावी के सामने ही शादी की तैयारियां करते हैं और उसे जलाने का एक मौका भी नहीं छोड़ते। तो रावी भी प्रिंग को मुंह तोड़ जवाब देती है और कहती है तुम्हें तो मेरी जूठन खाने की आदत हो गई है, इसलिए तो तुम मेरे छोड़े हुए बॉयफ्रेंड को अपना पति बना रही हो। तो प्रिंग को ये बात सुनकर बहुत ही गुस्सा आता है और रावी उसे मुंह तोड़ जवाब देकर वहाँ से चली जाती है।
रावी अपनी दोस्त जैन के पास जाती है और उसे पूरी बात बताती है। तो जैन कहती है मुझे पहले से ही वो लड़का बिल्कुल भी पसंद नहीं था और मैं हमेशा तुमसे कहती थी कि उसमें कोई ना कोई प्रॉब्लम ज़रूर है, लेकिन तुम मेरी बात ही नहीं सुनती थी। अच्छा हुआ शादी से पहले ही तुम्हारे सामने उसकी सच्चाई आ गई, अब तुम उसे भूल जाओ। तो रावी कहती है मैं उसे भूलना चाहती हूँ, लेकिन वो लोग मेरे सामने शादी की तैयारियाँ कर रहे हैं जिसे देखकर मेरा जख्म ताज़ा हो जाता है। तो जैन कहती है तो क्यों ना तुम कुछ दिनों के लिए बाहर घूमने के लिए चली जाओ ताकि तुम्हारा मन भी बहल जाए। तो रावी जैन के कहने पर बाहर घूमने के लिए चली जाती है। आगे थाना जैन से मिलने के लिए आता है तो जैन थाना को उसी जगह पर जाने को कहती है ताकि रावी का मूड फ्रेश हो जाए। आगे थाना को जैन से रावी के ब्रेकअप के बारे में पता चलता है और उसे ये भी पता चलता है कि रावी भी उसी रिजॉर्ट में गई है अपना मन हल्का करने के लिए। तो थाना भी उसी रिजॉर्ट में जाता है अपनी बेटी के साथ ताकि वो रावी के साथ टाइम स्पेंड कर सके। आगे रावी ताइवान को देखकर बहुत ही खुश होती है, उसके साथ खेलती है और खूब मज़े करती है। इधर यह मान रावी का पीछा ही नहीं छोड़ता और उसे बार बार मैसेज करता है तो रावी उसके मैसेज को इग्नोर करती है, लेकिन ये मान का मैसेज आना बंद ही नहीं होता। तो रावी कहती है तुमने मेरे साथ जो भी वक्त बिताया उसके लिए शुक्रिया, लेकिन अब हम दोनों को इस रिश्ते को ख़त्म कर देना चाहिए।
और रावी ये मैसेज ये मान को भेज देती है और इसी चक्कर में उसका फोन पानी में गिर जाता है। तो रावी अपना फोन ढूंढने के लिए पानी में कूद जाती है कि तभी वहाँ पर थाना आ जाता है और उसे लगता है कि रावी अपने प्यार के गम में सुसाइड करने की कोशिश कर रही है। तो थाना रावी को बचाने के लिए जाता है और उसे कहता है तुम ऐसा कैसे कर सकते हो। और थाना इसी वजह से रावी को खूब डांटता है। लेकिन जब रावी उसे बताती है कि वो यहाँ पर सुसाइड करने नहीं आई थी बल्कि अपना फोन ढूंढने के लिए आई थी, तो थाना ये सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है। आगे थाना रावी को उसके घर छोड़ता है तो रावी उसे अपने घर के अंदर बुलाती है ताकि वो अपने कपड़े सुखा सके और वो उसका फोन यूज कर सके। आगे थाना रावी का मूड ठीक करने के लिए उसे अपने घर खाने पर बुलाता है तो रावी उसके घर जाती है और वहाँ पर सब साथ में खूब एंजॉय करते हैं। आगे थाना रावी को समझाता है कि वो अपनी पुरानी याद से उभरने की कोशिश करे, क्योंकि जब तक तुम अपने पास्ट को पीछे नहीं छोड़ोगी तब तक तुम प्रेजेंट में आगे नहीं बढ़ पाओगी। आगे
इधर प्रिंग ये मान के घर में शिफ्ट हो जाती है शादी से पहले ताकि वो ये मान के साथ गुलछर्रे उड़ा सके और अपने प्यार के फूल खिला सके, पर ये मान उसे भाव ही नहीं देता, उल्टा उसके साथ बदतमीजी से बात करता है। तो प्रिंग को बहुत ही गुस्सा आ जाता है और वो गुस्से से अपनी मॉम के पास जाती है ये मान की शिकायत करने के लिए। तो उसकी मॉम कहती है तुम्हें ये मान को थोड़ा टाइम देना चाहिए, इतनी जल्दी तुम उसे अपना नहीं बना सकती, बस तुम्हें सब्र रखना होगा।
प्रासिन की डेथ एनिवर्सरी होती है तो रावी प्रासिन के कब्र पर जाती है उसके मिलने के लिए और प्रासिन को याद करके बहुत ही इमोशनल होती है कि तभी एक पास्ट की स्टोरी दिखाई जाती है जहां पर जैन, राविन और प्रासिन तीनों ही अपने फ्यूचर को लेकर बात कर रहे होते हैं। एक्चुअली ये तीनों हाई स्कूल से ही एक साथ पढ़ते थे और इन तीनों की दोस्ती काफी गहरी थी। प्रासिन रावी से प्यार करता था पर रावी ने कभी भी प्रासिन को उस नज़र से नहीं देखा होता है, वो बस उसे अपना एक अच्छा दोस्त मानती थी, पर प्रासिन को इस बारे में कुछ भी पता नहीं था। तो वो एक दिन रावी को बता देता है कि वो उससे प्यार करता है। तो रावी ये बात सुनकर शॉक्ड हो जाती है और प्रासिन को कहती है मैंने कभी भी तुम्हें उस नज़र से नहीं देखा, मैंने बस तुम्हें अपना एक सच्चा दोस्त माना है और मैं तुमसे भी उम्मीद करूंगी कि तुम ये प्यार व्यार वाली बातें छोड़कर सिर्फ हमारी दोस्ती पर फोकस करो, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि इस प्यार के चक्कर में हमारी दोस्ती खत्म हो जाए। और रावी प्रासिन को बहुत ही प्यार से समझाती है पर प्रासिन पर इस बात का कोई असर नहीं होता। आगे प्रासिन मरने से पहले रावी को कॉल करता है और कहता है मैंने बहुत कोशिश की कि मैं अपने आप को संभाल लूँ, लेकिन मैं अपने आप को नहीं संभाल पाया और आज मैं इस लाइफ से इतना तंग आ चुका हूँ कि मुझे अब समझ नहीं आ रहा कि मैं अपनी लाइफ में अब आगे क्या करूँ। तो रावी प्रासिन के मुंह से ऐसी बातें सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और वो प्रासिन को कहती है तुम कहाँ पर हो, वहीं पर रुको, मैं वहीं पर आ रही हूँ। और रावी प्रासिन से मिलने के लिए जाती है, लेकिन उससे पहले ही प्रासिन ने सुसाइड कर ली होती है। तो रावी प्रासिन की कब्र को देखकर कहती है तुमने मेरा इंतजार क्यों नहीं किया प्रासिन, और ये कहकर रावी खूब रोती है कि तभी उधर से दा उन दोनों को देख रही होती है। तो दा को बहुत ही गुस्सा आ रहा होता है रावी को वहाँ पर देखकर। आगे रावी के जाने के बाद देविका प्रासिन के कब्र पर जाती है और उसके फूल को फेंक कर अपना फूल चढ़ा देती है और देविका प्रासिन को याद करके बहुत ही इमोशनल हो जाती है, पर उसके अंदर रावी के लिए बहुत गुस्सा और नफरत होता है क्योंकि उसे लगता है कि उसकी लाइफ रावी की वजह से बर्बाद हुई है। आगे देविका घर जाती है तो उसके सारे फैमिली मेंबर उसे देखकर बहुत ही खुश होते हैं और उस पर प्यार लुटाते हैं कि तभी उधर से तवान आती है तो देविका तवान को देखकर इमोशनल हो जाती है और उसे गले लगा लेती है। तो तवान को देविका का बिहेवियर बहुत ही अजीब लगता है क्योंकि देविका उसे टाइट से पकड़े हुई होती है। तो तवान अपने आप को छुड़ा कर वहाँ से चली जाती है। तो देविका ये देखकर खूब रोती है। दूसरी तरफ पाकजा के बेटे प्रेम की एंट्री होती है। प्रेम अपनी बहन की शादी के लिए घर आया होता है। तो पाकजा अपने बेटे को देखकर बहुत ही खुश होती है। तो प्रेम कहता है, मॉम आप सब ये क्या कर रही हैं, आपको पता है ना ये मान रावी से प्यार करता है, फिर आप उसकी शादी प्रिंग से कैसे करवा सकती हैं? आप लोगों ने फिर से साजिश करके रावी की खुशियों को बर्बाद कर दिया, क्या आप लोगों के अंदर जरा सी भी शर्म नहीं है? तो प्रिंग अपने भाई पर ही भड़कने लगती है और कहती है, तुम हमेशा उस रावी की साइड लेते हो, तुम मेरे भाई हो या उसके? तो प्रेम कहता है, मैं किसी की साइड नहीं ले रहा, मैं बस सच्चाई के साथ खड़ा हुआ हूँ और मुझे पता है कि रावी सही है और तुम लोग गलत। आप लोग कब तक अपनी साजिशों से उन लोगों का दिल दुखाते रहेंगे? तो प्रेम कहती है, अपनी बकवास बंद करो, जब तुम हमारा साथ नहीं दे सकते तो इन सब के बीच में बोलने का हक तुम्हें नहीं है। और वैसे भी ये मान से मैं प्यार करती हूँ और ये मान भी मुझसे प्यार करता है, तो हम दोनों की शादी हो ही रही है, तो इसमें क्या प्रॉब्लम है? तो प्रेम कहता है, मुझे भी पता है कि ये मान किससे प्यार करता है, तुमने रावी से बदला लेने के लिए उसका सब कुछ छीन लिया, यहाँ तक कि उसका प्यार भी, और फिर भी तुम लोगों को कोई चैन नहीं है। और यहाँ पर दोनों भाई बहन में लड़ाई हो जाती है।